तो rotation of gut को बताने से पहले मैं सबसे पहले अपने सारे जितने भी गट होते हैं उनको रिवाइज करवाता हूँ। तो अपना एम्ब्रियो में सबसे पहले अपना रहता है फोर गट। फोर गट के बाद अपना नीचे की तरफ जो पिंक से शो कर रहे हैं ये है अपना midgut. midgut के बाद यहाँ पे अपना रहता है hindgut, और ये hindgut का एक डेरिवेटिव है जिसे अपन बोलते हैं अलेंटॉइड। तो अब आपको यहाँ पे एक बात से समझ लेना है कि एक्चुअली में क्या होता है, ये जो अपना midgut जो है आपको पता है यही आगे जाके अपना स्मॉल इंटेस्टाइन बनाता है, उसके बाद लार्ज इंटेस्टाइन का सीकम वाला पार्ट और अपना ट्रांसवर्स कॉलोन, ये सारी चीज़ जो है अपना midgut ही डेवलप करता है। तो इनिशियली में क्या होता है, अपना एम्ब्रियो के अंदर इतनी ज़्यादा स्पेस नहीं होती कि सारा अपना midgut जो है इसी के अंदर आ जाए। अगर आप देखो ये है अपना एब्डोमिनल कैविटी अपने एम्ब्रियो की, और इस तरफ ये जो आपको कॉर्ड दिख रही है ये है अपनी अम्बिलिकल कॉर्ड। तो यहाँ पे होता क्या है, इनिशियली में अपने एम्ब्रियो का एब्डोमिनल कैविटी में इतनी स्पेस नहीं होती कि अपना midgut जो है पूरा इसके अंदर आ जाए। तो यहाँ पे 8th week में क्या होता है, ये जो midgut का ये जो लूप है ना, इस अम्बिलिकल कॉर्ड के अंदर की तरफ एक्सटेंड करा जाता है, और इस चीज़ को अपन बोलते हैं फिजियोलॉजिकल हर्निया। याद रखना फिजियोलॉजिकल हर्निया जो है अपना 8th week में होता है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एमसीक्यू में आता है। और हर्निया का मीनिंग अपन को ऑलरेडी पता है, अपन एब्डोमेन में पढ़ चुके हैं कि कभी भी जब अपना एब्डोमेन का कंटेंट अपना एब्डोमिनल कैविटी के बाहर चला जाए तो उसको अपन कहते हैं हर्निया। और ये अपना एम्ब्रियो के अंदर सबसे पहले अपना होता है फिजियोलॉजिकल हर्निया। तो अब मैं आपको जितना भी midgut का rotation बताऊंगा ना, एक बार आप अच्छे से याद कर लेना कि अपने midgut के rotation वाले टाइम एक्चुअली में क्या होता है। यहाँ पे अपना ये जो पूरा midgut की गट है ना, वो अपना पूरा डिफ्रेंशिएट होगी अपने स्मॉल इंटेस्टाइन में, पूरा वो स्मॉल इंटेस्टाइन में डेवलप्ड हो जाएगी। और उसी के साथ साथ ये जो है अपन अभी आउटसाइड अपन पढ़ रहे हैं एब्डोमिनल कैविटी के, मान लो अपनी एब्डोमिनल कैविटी है इस तरफ और ये मेरा अम्बिलिकल कॉर्ड है। अम्बिलिकल कॉर्ड के अंदर की तरफ अपन rotation स्टार्ट करेंगे यहाँ पे कुछ। तो सबसे पहले मैं आपको पूरा समझाता हूँ मेरे इस नोट से। टोटल अब यहाँ पे होता क्या है, ये जो अपना midgut का rotation जो है इसमें 3 बार rotation होता है अपना 90 डिग्री का एंटी क्लॉकवाइज। तो उसको समझाने के लिए मैं तुम्हें इस वायर से समझाता हूँ। तो तुम्हें यहाँ पे क्लियरली दिख रहा होगा ये जो है मेरा पूरा midgut है, और यहाँ पे जो आपको एक्सटेंडेड चीज़ दिख रही है ये मेरी आर्टरी है, उसे अपन बोलते हैं सुपीरियर मेसेंटेरिक आर्टरी। अगर मैं यहाँ पे इस डायग्राम से आपको समझाऊँ तो आपको और क्लियरली समझ में आएगा। एक्चुअली में क्या होता है, ये जो अपना पूरा midgut है ना, इसको अपन दो पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं सुपीरियर मेसेंटेरिक आर्टरी के थ्रू। एक इस आर्टरी के पहले वाला सेगमेंट प्री आर्टेरियल सेगमेंट, और इस आर्टरी के बाद वाला सेगमेंट अपना पोस्ट आर्टेरियल सेगमेंट। तो अब सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ पहले ही क्लियर कर दूं, अपना midgut जो है एकदम इस वायर की तरह स्ट्रेट नहीं होता, ये थोड़ा सा कर्व होता है। बट इसको समझाने के लिए मैं कहा मुझे आपको इसी तरीके से समझाना पड़ेगा, वरना आपको समझ में नहीं आएगा। तो सबसे पहले मैं आपको क्लियर बता देता हूँ, ये अपना प्री आर्टेरियल सेगमेंट है और पोस्ट आर्टेरियल सेगमेंट है। और अब अपन इसके अंदर rotation करवाते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट rotation होता है अपने 90 डिग्री का, और आप देखो इस 90 डिग्री के rotation के कारण अपना क्या हुआ, ये जो प्री आर्टेरियल सेगमेंट था ये मेरा राइट साइड है तो ये राइट साइड में आ गया, और पोस्ट आर्टेरियल सेगमेंट जो है वो अपना लेफ्ट साइड में आ गया।
तो यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है अपना फर्स्ट rotation हुआ जिसके कारण pre arterial segment right side में आ गया और पोस्ट आर्टेरियल सेगमेंट जो है लेफ्ट साइड में आ गया। तो अगर आप वीडियो देख रहे हो तो वीडियो में आपको लेफ्ट दिखाई दे रहा होगा, बट क्या होता है जब अपन किसी को फ्रंट व्यू से देखते हैं बॉडी वाला साइड, तो अपन को अपोजिट ही दिखता है। तो अच्छे से याद कर लेना, ये राइट साइड है और ये लेफ्ट साइड है, ठीक है। फिर यहाँ पर सेकंड rotation होगा फिर से 90 डिग्री का, और यहाँ पे सेकंड rotation में याद रखना दो बहुत इंपॉर्टेंट काम होते हैं। सबसे पहले ये जो प्री आर्टेरियल सेगमेंट जो है वो अपना जुजेनम और इलियम में डिफ्रेंशिएट हो जाएगा, इससे जो है जुजेनम इलियम बन जाएंगे और ये प्री आर्टेरियल सेगमेंट वापस अपना एब्डोमिनल कैविटी के अंदर चला जाएगा। तो ये दो चीज़ अच्छे से आप याद कर लेना। अभी मैं तुम्हें जो है इसकी एनिमेशन भी दिखा दूंगा तो तुम्हें और अच्छे से समझ में आएगा। सबसे पहले मैं आपको फिर से यहाँ पे 90 डिग्री का rotation करवाता हूँ अपना सेकंड rotation. तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे 90 डिग्री का सेकंड rotation हो गया। यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि अपना सेकंड rotation के टाइम क्या होता है, जब अपना प्री आर्टेरियल सेगमेंट अपना एलोंगेट हो जाता है और वापस अपना एंटर कर जाता है एब्डोमिनल कैविटी में, और यहाँ पे 90 डिग्री का एंटी क्लॉकवाइज ये rotation भी करता है। Then अपन इसके लास्ट rotation देखते हैं जो कि अपना है थर्ड rotation. और थर्ड rotation के टाइम मैं आपको बताऊं, जैसे अपने यहाँ पे अभी प्री आर्टेरियल सेगमेंट में देखा था ना, वैसे ही अब सेम टू सेम अपना प्री आर्टेरियल सेगमेंट में भी होने वाला है। इसके अंदर क्या होता है, अपना ये जो है अपना लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर डेवलप हो जाएगा सीकम में, और अपना कोलन कट असेंडिंग कोलन और अपना ट्रांसवर्स कोलन में। तो और ये वापस ये पूरा का पूरा सेगमेंट फिर एब्डोमिनल कैविटी के अंदर भी चला जाएगा। तो मैं आपको इसको rotation दिखाता हूँ, थर्ड rotation. तो सबसे पहले ये फर्स्ट rotation, then ये सेकेंड rotation, फिर अपन देखते हैं यहाँ पे थर्ड rotation. कुछ इस तरीके से कुछ अपना थर्ड rotation होता है। तो आप क्लियर देख पा रहे हो यहाँ थर्ड rotation होने के कारण पोस्ट आर्टेरियल सेगमेंट जो था ये अपना राइट साइड के अंदर आ गया। आपको दिख रहा है थर्ड rotation के कारण ये अपना राइट साइड में आ गया। तो अब थर्ड rotation में क्या हुआ, जो पोस्ट आर्टेरियल सेगमेंट जो है वो वापस अपने एब्डोमिनल कैविटी के अंदर चला जाएगा। यहाँ पे 90 डिग्री का rotation भी होगा। उसके अलावा ये जो है अपना सीकम और अपने असेंडिंग और ट्रांसवर्स कॉलन में डेवलप हो जाएगा। अब यहाँ पे एक और समझने वाली बात है, अपना क्या होता है आपको पता है, यहाँ राइट साइड में अपना राइट लोब होता है लिवर का, क्योंकि अपना जो पोस्ट आर्टेरियल सेगमेंट जो है ये अपना राइट साइड में आ गया। तो मान लो ये मेरा लिवर है, तो मान लो ये लिवर है, तो लिवर के जस्ट नीचे की तरफ ये जो है अपना सीकम आ जाता है, क्योंकि यहाँ पे rotation हो गया। फिर बाद में ये जो सीकम है ये अपना नीचे की तरफ पूरा इसका लूप जो है डिसेंड कर जाता है। तो उसको और अच्छे समझाने के लिए मैं तुम्हें एक वीडियो दिखाता हूँ, तो तुम्हें और अच्छे से सारे कंसेप्ट अब क्लियर हो जाएंगे। तो आपके यहाँ पे क्लियर दिख पा रहा होगा, ये जो है ये अपनी है सुपीरियर मेसेंटेरिक आर्टरी, और उसके ऊपर ये जो पूरा सेगमेंट है ये है अपना प्री आर्टेरियल सेगमेंट, उसके नीचे वाला पोस्ट आर्टेरियल सेगमेंट, और ये जो है थोड़ा अपना अम्बिलिकल कॉर्ड के अंदर की तरफ एक्सटेंड कर रहा है। तो यहाँ पे अपना ये हर्निया एक्चुअली में है, इसके अंदर फिजियोलॉजिकल हर्निया। तो यहाँ पे अब आप देखो यहाँ पे फर्स्ट rotation हो रहा है, तो अब यहाँ पे अपना फर्स्ट rotation हो रहा है, और इस फर्स्ट rotation के कारण देखो क्या हुआ, ये जो अपना प्री आर्टेरियल सेगमेंट जो था वो अपना राइट साइड के अंदर आ गया। और फिर यहाँ पे जो ना फिर से एक और rotation हुआ, सेकंड rotation.
सेकंड rotation के बाद फिर then यहाँ पे आप देखो ये अपना हुआ थर्ड rotation. और अगर तुमने एक और चीज़ यहाँ पे नोटिस करी हो, अपना फर्स्ट rotation के बाद जैसे सेकंड rotation होता है तो आपको यहाँ पे देखो ये जो अपना स्मॉल इंटेस्टाइन जो है यहाँ पे डेवलप होना स्टार्ट हो गया। और फिर ये स्मॉल इंटेस्टाइन आप देखो एब्डोमिनल कैविटी के अंदर की तरफ भी जा रहा है। तो मैंने आपको बताया था अपने यहाँ पे सेकंड rotation के टाइम अपना स्मॉल इंटेस्टाइन डेवलप होता है और ये फिर अपना देखो आप एब्डोमिनल कैविटी के अंदर की तरफ भी चले जाता है। फिर then यहाँ पे अपन एक और थर्ड rotation करवाते हैं और थर्ड rotation के टाइम आप क्लियरली देख पा रहे हो ये अपना पूरा लूप जो है अपने एब्डोमिनल कैविटी के अंदर चला गया और यहाँ पे ये जो है अपना सीकम और अपना ये जो कोलोन वगैरह में जो है डिफ्रेंशिएट हो गया। उसके बाद यहाँ सीकम को अपन को नीचे की तरफ डिसेंड करवाना पड़ता है, तो फिर ये सीकम नीचे की तरफ डिसेंड हुआ। तो ये पूरा मैंने जो है आपको rotation of gut बता दिया और आपको मेरे इस मॉडल के कारण बहुत ईजिली तरीके से समझ में आ गया होगा जो मैं आपको वायर से बताया था। Then अब मैं आपको ये बताता हूँ आपको इसको यूनिवर्सिटी में कैसे लिखना है। तो देखो कभी यूनिवर्सिटी में आता है ना तो तुम्हें इसमें ज़्यादा कंटेंट नहीं लिखना, तुम सिर्फ उसमें क्वालिटी कंटेंट लिख दो, उतने में तुम्हारा काम हो जाएगा। तो जैसे मैंने तुम्हें पूरा एक्सप्लेन करा है ना, right first rotation, second rotation, third rotation, तुम इसी फॉर्म में मेन तुम्हें क्या मैं हेडिंग हेडिंग बता रहा हूँ, तो तुम इन्हीं हेडिंग में लिख देना, फिर उसके अंदर इनको थोड़ा और एक्सटेंड कर देना और साइड में जो तीन डायग्राम है तीनों डायग्राम तुम अच्छे से बना देना। इतना तुम कर दोगे तो इतना काफ़ी है। और नेक्स्ट वीडियो जो है वो अपने होने वाली है यूरिनरी ब्लेडर के ऊपर, और उस वीडियो के लिंक तुम्हें ऊपर आई बटन पे मिल जाएगी।